नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सत्यम। सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर। पिछले एक महीने में सत्रह नेता छोड़ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी। नफरती धर्म संसद मामले में सुप्रीम कोर्ट ने uttarakhand और केंद्र सरकार को दिया नोटिस। पीएम की सुरक्षा में चूक की जांच के लिए बनी कमेटी। कोर्ट ने यौन उत्पीड़न के आरोपी अभिनेता दिलीप के खिलाफ 14 जनवरी तक कार्रवाई रोकी। और देश में 208 दिन बाद Corona के एक्टिव मामले 8 लाख के पार। अब खबरें विस्तार से। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी पर गरीबों, दलितों, पिछड़ों के खिलाफ काम करने का आरोप लगाते हुए एक दिन में कुल चार विधायकों ने पार्टी छोड़ दी। कद्दावर नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के अलावा भगवती सागर, ब्रजेश प्रजापति और रोशन लाल वर्मा ने भी पार्टी छोड़ दी है। खबर है कि ये विधायक तो, स, तो सपा में शामिल होंगे ही, बल्कि और विधायक भी अभी बीजेपी को छोड़ सकते हैं। ये भी बता दें कि पिछले एक महीने में पूरे उत्तर प्रदेश राज्य के कुल सत्रह नेताओं ने पार्टी छोड़ दी है। बीजेपी के लिए नेताओं के इस असंतोष पर क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का, आइए सुनते हैं।
पिछले 10 सालों में गौर करें, या मैं कहूँ अगर पिछले 7 सालों में गौर करें, तो एक ऐसा राज्य जहाँ भारतीय जनता पार्टी को मजबूत बताया जाता है, जहाँ तमाम प्री पोल सर्वेज में बीजेपी को कम से कम 235 सीटें बताई जा रही हैं, यह पहली बार हो रहा है जब अब तक 5 विधायक जो हैं वो छोड़ के जा चुके हैं। इससे पहले भी बीजेपी के 3 विधायक जो हैं वो पार्टी छोड़कर जा चुके हैं। और बावजूद इसके कि उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi सांसद हैं, उत्तर प्रदेश में हिंदू हृदय सम्राट मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का वास है, आपको यह बात अटपटी नहीं लगती? क्योंकि कोई भी मीडिया चैनल आपका ध्यान इस तरफ नहीं खींचना चाहेगा। एक बात पर गौर कीजिए दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सीएम, वो शख्स जो कि YogiAdityanath को अपना नेता नहीं मानते हैं। जी हां, उनके दिल में भी बगावत की एक अग्नि है। हालाँकि मुझे नहीं लगता वो बीजेपी छोड़ेंगे। और उनका यह बयान बहुत कुछ कहता है जो अब मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। आदरणीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी ने किन कारणों से इस्तीफा दिया मैं नहीं जानता हूँ। उनसे अपील है कि बैठकर बातें करें। जल्दबाजी में लिए हुए फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। यह अपने आप में बहुत कुछ कहता है दोस्तों। कहीं ना कहीं यह सवाल है राज्य के मुख्यमंत्री YogiAdityanath पर भी कि आखिर उन्होंने क्यों इस्तीफा दिया, मैं नहीं जानता। यह अपने आप में बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी स्वामी प्रसाद मौर्य के छोड़ने को लेकर या तो तैयार नहीं थी या अब छोड़ने के बाद एक नया नैरेटिव बना रही है।
हरिद्वार धर्म संसद में भड़काऊ और नफरती भाषण मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार और uttarakhand सरकार को नोटिस जारी किया है। इसके अलावा शीर्ष कोर्ट ने यह भी कहा कि वो इस मामले की सुनवाई 10 दिन बाद करेगा, क्योंकि इस तरह के मामले पहले से भी लंबित हैं।
इस दौरान याचिकाकर्ता के वकील कपिल सिब्बल ने 23 जनवरी को अलीगढ़ में जो धर्म संसद होने वाली है, उस पर भी रोक लगाने की मांग की। एक तरफ है धर्म संसद में खुले तौर पर मुसलमानों के नरसंहार की बातें और दूसरी तरफ है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का बयान, जिसमें उन्होंने ये कहा कि ये दुनिया, ये जो चुनाव है वो 80 प्रतिशत बनाम 20 प्रतिशत का है। दर्शक जानते ही हैं कि यूपी में 80 प्रतिशत आबादी किसकी है और 20 प्रतिशत किसकी। 5 जनवरी को फिरोजपुर जाते वक्त पीएम Modi को फाजिलका फ्लाईओवर पर 20 मिनट रुकना पड़ा था, जिसके बाद वे वापस भटिंडा की तरफ चले गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को आदेश दिया कि रिटायर्ड जज जस्टिस इंदु मल्होत्रा की अध्यक्षता में एक जुडिशियल कमेटी प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की हाल की पंजाब यात्रा के दौरान जो कथित सुरक्षा में चूक हुई थी, उसकी जांच करेगी। कमेटी के अन्य सदस्यों में राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए के महानिदेशक, पंजाब के सुरक्षा महानिदेशक और पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल होंगे। समिति सुरक्षा भंग के कारणों की जांच करेगी और प्रधानमंत्री की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जो आवश्यक सुरक्षा उपाय हैं उनका भी सुझाव देगी। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने 5 जनवरी को पंजाब दौरे पर गए पीएम Modi की सुरक्षा में जो सेंध लगी थी उसके मामले की जांच के लिए केंद्र सरकार की गठित समिति को भंग कर दिया था। पंजाब सरकार की तरफ से केंद्र की जांच समिति की निष्पक्षता पर संदेह उठाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला लिया था। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने एक स्वतंत्र जांच समिति का भी गठन कर दिया था। केरल हाईकोर्ट ने एक अभिनेत्री के यौन उत्पीड़न की 2017 की घटना की जांच कर रहे अधिकारियों को कथित तौर पर धमकी देने को लेकर मलयालम अभिनेता दिलीप और पांच अन्य के खिलाफ एक नए मामले के सिलसिले में मंगलवार को पुलिस को 14 जनवरी तक कार्रवाई न करने का आदेश दिया। अदालत 14 जनवरी को उनकी अग्रिम जमानत पर अगली सुनवाई करेगी। जस्टिस गोपीनाथ पी ने कहा कि सरकारी वकील निर्देश निर्देश प्राप्त करें, याचिका 14 जनवरी के लिए सूचीबद्ध की जाए, तब तक कुछ भी ना किया जाए। अभिनेता दिलीप समेत 10 लोगों पर आरोप है कि उन्होंने 17 फरवरी 2017 की रात को एक फिल्म अभिनेत्री को कथित तौर पर बंदी बनाकर उन्हीं की कार में दो घंटे तक यौन शोषण किया था और इसका वीडियो भी बनाया था। अब दिलीप पर इस केस की जांच कर रहे अधिकारियों को धमकाने का मामला दर्ज किया गया है। यौन उत्पीड़न की एफआईआर में दिलीप, उनके दो रिश्तेदारों और दो अन्य व्यक्तियों सहित पांच के नाम हैं, जबकि छठे आरोपी का उल्लेख पहचान योग्य व्यक्ति के रूप में किया गया है। ये जो पीड़िता हैं वो तमिल, तेलुगु और मलयालम फिल्मों में काम करने वाली अभिनेत्री हैं। उनका कुछ आरोपियों ने अपहरण कर लिया था और कार के अंदर दो घंटे तक उनसे छेड़खानी की थी। और अंत में बात करते हैं Corona वायरस की। देश में आज फिर से Corona ने रफ्तार पकड़ ली है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए हैं उनके अनुसार पिछले 24 घंटों में देश में 2 लाख के करीब नए मामले सामने आए हैं और इस बीच दो चार सौ बयालीस मरीजों की मौत भी हुई है। इन मामलों में मात्र छह राज्यों में से छह लाख से ज्यादा मामले सामने आए हैं, जिनमें ये जो राज्य हैं वो महाराष्ट्र, Delhi, तमिलनाडु, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल हैं।
वहीं Delhi की बात करें तो कल मंगलवार को रेस्तरां और बार बंद करने के बाद आज Delhi के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि अगर दो तीन दिन तक मामले नहीं बढ़े तो बंदिशों को हटाया भी जा सकता है। Delhi में इस वक्त पॉजिटिविटी रेट 25 परसेंट है और हर रोज 20 से बाईस हजार नए मामले सामने आ रहे हैं। वहीं देश भर की बात करें तो 208 दिन बाद देश में एक्टिव मरीजों की संख्या 8 लाख के पार पहुंची है। विशेषज्ञों का मानना है कि आने वाले जो 10-15 दिन हैं वो बहुत अहम होने वाले हैं। आज न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में सिर्फ इतना ही। हमारी बाकी खबरों के लिए आप हमारी Website NewsClick dot in पर जाइए, हमको यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए। आप सब अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए। देखने के लिए शुक्रिया।